और इसके बीच आए आपको सीधे लिए चलते हैं मेटी में दक्षिर पस्चिमेशिया के सबसे बड़े बेवरेज़ प्लांट SLMG Beverage Private Limited के उद्गार्टन समारों में गुरुप के सी SN लधानी जी, JC लधानी जी, MD लधानी जी, राकिस लधानी जी, विवेक लधानी जी प्रदेश के हमारे अध्योगित यह मस्थापना विकास के आयुक्त सी मनोच कुमार सिंग जी, लधानी गुरुप से जड़िवे सबी अन्य सदस्यगाण और उपस्ति बाईयों पहनों अमेठी जन्पद में, आधनिय प्रदान मंत्री जी की पेड़ना और मार्क दर्शन में इस नए निवेश के लिए मैं स्थानी असांसाद और जन्परतनियों को के साथ ही आप सभी अमेठी वास्यों को गरदे से अविनंदन करते वे लदानी गुरूप को बधाई देता हों, अपनी सुखकामनाई देता हों यह बॉटलिंग प्लान प्रदेश सरकार की इंवेस्मेंट की उस पॉल्सी का हिस्सा है ज्वादने प्रदानमंत्री जी ने हम सब को प्रतेक निवेस, रोचगार और बहत्रीन और जोगिक वातावरण देने के उप्देश से उत्तर ब्रदेश की सबसे बड़ी आबादी की राज्य उत्तर ब्रदेश में प्रारंब किया गया है हम सब जानते हैं उत्तर ब्रदेश देश की आबादी का सबसे बड़ा राज्य है और सबसे बड़ी आबादी के इस राज्य में जो यहां की आउसिक्ता ये थी 2017 के पहले इस सब सपने हुआ करते थे उत्तर प्रदेश में निवेश होगा इस लोगों के लिए कलपना थे लेकिन 2017 में डबन इंजन की सरकार आने के बाद आज उत्तर प्रदेश देश के अंदर निवेश के सब से इच्छे डिस्टिनेशन की रूप में अपनी एक पैचान बना रहा है कित्तों परिवर्तन होता है जब हम लोगों ने पहला इद्वेस्टर समिट आयूजित करने का निड़ने लिया था और फरवरी 2018 में उस समय हमारी जो टीम थी उसने प्रदेश के अंदर निवेश का कुल जो लक्से रखा था वा मातर बीस हजार करोड उपे का रखा था तो मैं उन पर एक बार नाराज हुआ था था नहीं का भी इतने बड़ी प्रवादी का राज्जे और क्यों बीस हजार करोड की आप निवेश की बात करते हैं तो उन्हें का कौन यूपी में आये का निवेश करने के लिए मैंने का भी यूपी के बारे में क्या इतनी खराब धारना है और क्या एक वर्स सरकार होने के बाद भी हम इस धारना को बदल नहीं पा रहे हैं कि कहा आज आप बहुत है 20,000 करोड मैंने का भी नहीं लोवर लिमिट इसकी दो लाग करोड करोड तो वे हसने लग गए थे वे हसे थे कि दो लाग करोड का निवेश कौन करेगा कहां से आएगा और सच मुझ जब मुझ देश के अंदर अलग अलग अस्थानों पर गए लोगों से बाचिथ शुरू ही तो अ हरी एक जगे से यही बात कहीं जाती थी है कि हम लोग तो भाइप निरास होकर कि अउटर ब्रुदेश से निकले हैं हम दुआरा आना नहीं चाते हैं लेकिन इधर हमने सुना है कि कुछ काफी सुधार हो रहा है और हम भी सुधार का आसन्य पृद्धान मंत्ति जी के मार्बरसन इर बारव सरकार के मार्बरसन जो रिफॉर्म् किये हैं जो नई पौलसी जारी आई है इस पौलसी के दायरे में रहकर करके आप निवेस करिये आपके निवेस और आपकी सुरक्सा की गारणटी हम देंगे और भायों वेनों आज मुझे बताते हुए प्रसंता है कि हमारा पहला इंवेस्टर समीट जब 2018 में संपन हुआ था हमें लगभग पौने 5 लाग करूल उपे का निमेश का पस्तौप राप्त हुए थे लेकिन ठीक 5 वर्स के बार जब हम लोगों ने इस वर्स फरवरी में फिर से अपना ग्लोबल इंवेस्टर समीट किया तो इस बार हमें जो 20 हजार कि रासी की बात हमारे सहयोगी पहले कहते थे जो हमें पहले इंवेस्टर समीट में प्रस्ताव पौने 5 लाग करूल के मिले थे इस बार इनकी संख्या बढ़ करके उत्तर पौदेश में लगभग अब तक 38 लाग करोड उपे के निवेस्टर के प्रस्ताव हमें प्राप्त हुए है इसके लिए हमें बहुत सारे प्रिवरतन करने पड़े थे इस अब डूइंग बिसनेस में प्यापक सुधार लाना पड़ा था रिफोर्म करने पड़े थे सेक्टोरियन कौलसीज बनानी पड़ी थे प्रदेश के अंदर लैंड बैंक बनाना पड़ा था कानोन विवस्ता और सुरक्षा का एक बहत्पर वातावन देना पड़ा था इसके लिए अनेक कदम उठाए गए और आज परिणाम है उत्तर प्रदेश में इंफ्रस्टक्चर के लिए आपने देखा होगा कितनी तेजी के साथ इंफ्रस्टक्चर में आज के दिन पर उत्तर प्रदेश को प्रधानमंत्री जी ने स्वेम उत्तर प्रदेश को एक्सप्रेस्वे प्रदेश के रूट में उत्तर प्रदेश को संबोधित किया च्छे वर्तमान एक्सप्रेस्वे के साथ ही साथ नए एक्स्प्रेस साइवेज के साथ उत्तरप्रदेश वर्तवान में कारे कर रहा है इस्टन इन वेस्टन डेडिकेटेट ट्रेट कोरिडोर उत्तरप्रदेश से होकर के जा रहा है उसका जंग्सन भी उत्तरप्रदेश में जेवर के पास है 2017 के पहले उतर प्रदेश में मात्र दो एएरपूर्ट क्रियासिन थे आज की दिन पर उतर प्रदेश में 9 एएरपूर्ट हमारी कि्रियासिन है ऐसिया का सबसे बड़ा एएरपूर्ट हम लोग जेवर में बना रहे हैं जो फरवरी दोजार चौबीस में पहला रनवे उसका कारे करना प्रारंब कर देगा कानूर बिवस्ता बहतर होती है तो पेड़ाम कैसे सामने आते है यह प्रदेश के अंदर प्रेटन की बढ़ती वी इन नई संभामाओं को देखतर के अंदाजा लगा सकते है 2017 में जिस प्रदेश में मात्रों तीन करोड घरेबों और विदेशी प्रेटक आते थे आज उसी प्रदेश में संख्या 32 करोड पार कर चुकी है और लगातार इसमें बढ़तनी हो रही है और मैं आज इसी बात के लिए आस्वस्त करने के लिए आया हूँ यहाँ पर SLMG वेवरेजिस ने जो यह बॉट्लिंग प्लांट की अस्तापना करके यहाँ पर अमेथी को जो एक नया उपहर दिया है निवेश का दसकों से यहाँ पर अध्योगिक परच्छेत्र चिन्नित हुआ था लेकिन पहले की सरकारों के सामने विकास का कोई भी एजेंडा नहीं था उन्होंने विकास को बहुत संखुची दाइरे में रहकर के सीमित कर दिया था वे जातिवाद के नाम पर परिवारवाद को बढ़ावा देते थे उन्होंने समाजिक ताने बाने को छिन्न विन्न करके रख दिया था समाज में वर्व संखर्स किस्ति पैदा करने का कुछित प्रियास किया था तो जो ब्यक्ति परिवारवाद में और सामजिक वेवनिस सिता में ही जिसका ज्यादा समय खर्च हो रहा होगा उस ब्यक्ति के पास कहां से पुरसत होगी कि वहर दिकास के बारे में सोचेगा निवेश के बारे में सूचेगा बेतर कानून विवस्ता के बारे में सूचेगा और उत्तरप्रदेश दुर्भाग गिसे इनी लोगों की कुदरिष्टी का इस शिकार बना था लेकिन आज इससे उभर करके नए-napय निवेश उत्तर प्रदेश में आ रहे है डिबलमेंट का ऐसा कोई काले नहीं जो आज उत्तर प्रदेश में डवल इंजन की सरकार न कर रही हो और आज उसी का प्रिणाम है किस नए बॉटलिंग प्लांट ने निवेश की एको एक नई गती दी है और जहां पर यहां एक नया बॉटलिंग प्लांट न केवल निवेश के लिए बलकि इस्तानी अस्तर पर नौज़मानों के लिए रोज़गार के भी एक बहत्रीन बंतब्य के लिए यह जाना जाएगा बलकि इसके माद्यम से इस्तानी अस्तर पर उन्हें छात्रों को यहां हम टेनिंग के साथ जोड़ करके एक इस्ट्यूट को यहां पे डेवलब करेंगे और मैं उनसे कहना जाओंगा कि एक उसर है जब हम पि-म इंटनसिफ स्कीम और सी-म इंटनसिफ स्कीम का लाब ले सकते हैं कोई भी उद्योग जो इस परकार के मौजवानों को अपने साथ जोड़ेगा आधा मानदे उद्योग को देना पड़ेगा और आधा मानदे एक वर्स की ट्रेनिंग के लिए स्वेम सरकार उन्हें उप्लब्द करवाएगी और इस स्कीम का लाब अगर कोई भी उद्योग लेता है तो हमारे यूद के पास अनुभव होगा उसको कहीं भी प्लेस्मेंट की एक नई सुद्धा प्रप्त होगी लेकिन सासाथ उद्योग को भी अपनी रूची और अपनी पसंद के योग्या मैन पावर की उपलब्द था उनके सामने यहाँ पर अस्थानी अस्पर पर ही उपलब्द होती भी दिखाई देगे बहुत सीधर हम लोग लगभग दो हजार करोर रुपे के नए निवेस के प्रस्ताव आपके इस अमेठी में और लेकर की आने वागे है यूपी सीडा के द्वारा जो यहाँ पर इस उद्योगिक प्रचेत्र में भूमी आरक्सित की गई है उस आरक्सित भूमी में नए प्रस्ताव भी हमें प्राप्त हुए हैं और ग्लोबल इंवेस्टर समिट के इन प्रस्तावों को ग्राउंड प्रेकिंग सरेमनी के बाद्यम से हम लोग टेजी के साथ आगे बढ़ाना चाते है जो यहाँ की लोग प्रिये सांसत और मान्ये केंद्रिय मंत्री जी ने जो बात कही है पुर्वांचल एक्सप्रेस हो या बुंदेलखंड एक्सप्रेस हुए गंडा एक्सप्रेस हो या फिर अन्य किसी भी एक्सप्रेस हाई वे पर हम लोगोंने और जोगिक निवेस के नए कलस्टर विक्सित करने के एक नए कारिक्रम को आगे बढ़ाया है और मुझे बताते में प्रसंता है कि कानपूर से लेकर के जहासी के बीज 38,000 एक्सप्रेस भूमी पर एक नए और जोगिक सहर के निर्मान की कारवाई को भी बसानी की कारवाई हमने प्रारंब की है आप असरे करेंगे कि नएडा को बसाने में और नएडा को स्तापित करने में 46 सुर्स लगे कुल 35,000 एकड भूमी हम लोगों ने यहाँ पर अब तक अरजित की है जिसमें टाउन सिपी है और निवेस भी है निवेस के लिए वहाँ पर और जोगिक निवेस के लिए भी भूमी आबट वहाँ पर आरक्सित की गई लेकिन बंदेलखन जहासी बंदेलखन और जोगिक छेत्र में पहले ही फेच में हम लोग 38,000 एकड भूमी को लेकर के इस कारेक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं वहाँ एक निया एरपूर्ड भी मनाएंगे वहाँ पर हमारी बेहत्रीन कनेक्टिविटी बंदेलखन एक्सप्रेस वे की भी है कानपूर जहासी हाईवे की भी है और भी अन्य अच्छे बेहत्रीन वहाँ पर एक कनेक्टिविटी की हम लोगोंने विवस्ता दी है इनलेंड वाटरवे वारहासी से हल्दिया के बीच में दिया है यह क्रियासील हो चुका है उतर्ब्रदेश सरकार वर्तमान में इनलेंड वाटरवे और्थर्टी के गठन की कारवाई राज़श्टर पर भी कर रही है पुतर-ब्रदेस में जल मारओ में के निकास के लिए हमारी सदा नेरा नदियां प्रियाप्त जल रासी इनमें साल भर रहता है इनमें जल मारओ में को भी हम इनके माध्यम से यहां से एक्सपोर्ट एक नए हब की रूप में स्थापित करने की कारवाई को आगे बढ़ाने का कारिक कर पाएंगे इस विश्वास के साथ जितना भी लैंड बैंक हमें उप्लब्द होगा जहां हम इसका प्योग निवेश और रोजगार के लिए करेंगे वहीं साथी साथ प्रदेश के अंदर निवेश करने वाले हर निवेश सक्कों मैं इ प्रदेश का सबसे बड़ा निवेश स्वित्र प्लेटफॉर्म उत्तर प्रदेश सरकार उप्लब्द करवा रही है चारसो तीस से अधिक एनोसीज के वर एग जगे आविदन करने से उन्हें प्राप्त हो जाएंगे प्रदेश सरकार के साथ निवेश के किसी भी छेटर में निवेश करने वाले किसी भी निवेशकों मौयू के साथ ही निवेश सार्थी पोर्टल के मात्यम से उसकी निस्चित मॉनिटरिंग होगी और निवेश करने के उपरान तो भी आनलाइन इंसेंटिप के साथ उन्हें जोडने की पूरी प्रतिवदता के साथ राज्य सरकार कारे कर रही है इसलिए मैं हर निवेश्षक को इस बात के लिए आस्वस्थ करूँगा कि प्रदेश में निवेश की गारंटी आपकी होगी लेकिन पूजी की सुरक्सा और आपकी सुरक्सा की गारंटी सरकार की होगी इस विश्वास के साथ नध्वार कुए इस निवेस के लिए हिरदय से धन्य Бाद देता हूँ अस्थानिय नाग्रिकों को जो इस प्रकार के निवेस का स्वागत करते हैं उसे प्रोचसाहित करते हैं, उनका विनंदन करता हूँ, और मानने जल प्रतुनिधियों का जो सकारतनक सयोग इन कार्यों के लिए मिलता है, उनको भी हुले से धन्यबाद देते हुए, आप सब के प्रति में अपनी सुपकामनाई देता हूँ, एक बार फिर से, इस बेतरी न बेस के लिए लदानी परिवार को हिर्दै से बधाई और सुपकामनाई जय है।